द्वाराहाट सीट पर बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी आनंद सती ने प्रचार में झोंकी अपनी ताकत। उत्तराखंड में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक पार्टियों ने अपना अपना प्रचार प्रसार तेज कर दिया है। इसी क्रम में बहुजन समाज पार्टी ने भी द्वाराहाट विधानसभा सीट पर प्रचार प्रसार में अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। गुरुवार 6 जनवरी को बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ताओं ने द्वाराहाट सीट से पार्टी के उम्मीदवार आनंद सती के नेतृत्व में मासी से चखोटिया तक लोगों से संवाद किया। मासी के प्रसिद्ध भूमिया मंदिर में पूजा अर्चना करने के बाद बसपा उम्मीदवार आनंद सती ने मासी बाजार में लोगों से मुलाकात की और उनसे वोट रूपी आशीर्वाद मांगा। इसके बाद उन्होंने पनियाली, त्याड़, पटलगांव, भगोती, भटगोट सहित अन्य जगहों में भी लोगों से मुलाकात की। इस दौरान आनंद सती के साथ बसपा के द्वाराहाट विधानसभा के प्रभारी सुंदरलाल, गणेश राम, गोपाल इत्यादि कार्यकर्ता मौजूद रहे। जनसंपर्क के दौरान लोगों ने भी बसपा उम्मीदवार आनंद सती की बातों को गौर से सुना और उन्हें अपनी समस्याओं से भी अवगत कराया। बसपा उम्मीदवार आनंद सती ने लोगों से कहा कि उनका मुख्य उद्देश्य रोजगार, स्वास्थ्य और पलायन है। उन्होंने कहा कि यह हमारा दुर्भाग्य है कि राज्य बनने के बाद दो दशकों के के बाद भी पहाड़ में स्वास्थ्य सेवाएं बदहाल हैं। इसी तरह रोजगार न होने के कारण युवाओं को पलायन करने को मजबूर होना पड़ता है। आनंद सती ने कहा कि विधायक बनने के बाद उनकी पहली प्राथमिकता पहाड़ के संसाधनों के अनुरूप रोजगार उत्पन्न करना है ताकि पलायन पर रोक लगाई जा सके। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि बसपा सुप्रीमो मायावती ने ही उत्तराखंड में चार नए जिले बनाए, लेकिन इसके बावजूद 20 साल बीत जाने के बावजूद एक भी जिला नहीं बना। बहरहाल जिस तरह से आम जनता का आनंद सती को समर्थन मिल रहा है, उससे वह काफी गदगद दिखे।